आज हम लोग संख्यांगी का तीसरा क्लास करेंगे तो आपको दुस्तों क्लास को ध्यान से देखना है और सुनना है ठीक है और आप लोगों अगर इससे पहले वाले दो क्लास नहीं देखेंगे तो पहले उसे देख लिजेगा क्यूंकि आज की क्लास हम लोग जितने भी कुस्चन करें 5 में से 4 क्रिकेट खिलारी के रमसा 13-95-11 पारियां खेल चुके हैं अगर डेटासेट का माद 9 है तो 5 में खिलारी द्वारा खेली गई पारियों की संख्या कितनी है यहां पर आपको पता है कि 5 खिलारी है टूटल ठीक है इस 5 खिलारी में 4 जो क्रिकेट खिलार यह टूटल और इस 5 खिलारी का माद है वह आपको पता है 9 तो आप लोग कह सकते हैं 5 खिलारी का जो कुल रन है वह आपको पता हो गया 45 ठीक है जो कि हम लोग जानते हैं माद के लिए कुल का योग बटा कुल पद तो कुल का योग आपको निकलना है तो average multiply कर देना है कुल तो यहां से आपका अगया total run ठीक है आप लोग कह सकते हैं 5 खिलारी है total 45 run बनाए अब बात करते हैं 4 खिलारी के बारे में कि उसने कितना run बनाए total ठीक है तिहां पर total का योग कर लिजे 11 आपको जोग 20, 20, 22, 35, 33, 38 यहन्या आप लोग कह सकते हैं 4 खिलारी total 38 run बनाए और 5 क आपको पता है total 45 तो यहां पर आप लोग कहल सकते हैं एक खिलारी जो है वह कितना बनाया है मतल्ला total आप को पता है पाँच उसमें से 4 का मेनस कर देंगे तो हमें निकले गए एक खिलारी का तो यहां पर आपको जोग 32, 45 यहन्री 5 में दूशाथ यहां आप लोग कह सकते है पाचवा खिलारी टूटल 7 रन बनाए तो उप्सन वर आपका देखिए यहाँ पर सी से जोगा 7 तो इसे दोस्ता आप लोग समझे होंगे चलिए आगे बढ़ते हैं आपकी समने दूसरा कुष्चन है कुष्चन में आपको संख्या पता है ठीक है इसका आपको निकलना है मादिका, बहुलक और माद ठीक है यह तीनो टर्म आप लोग को निकलना है तो सबसे पहले बात करते हैं मादिका की तो माधिका के लिए हम लोग जानते हैं कि जो भी हमें संख्या पता होता है उसे बरते करमे या घरते करमे सजाते हैं ठीक है और बरते या घरते करमे सजाने के बाद जो भी हमारा बीच वाला संख्या होता है वहीं आपका होता है माधिका यहाँ पर आप लोग सबसे पहले इसे बरते करमें सजा दीजे ठीक है आप लोग चाहे तो घरते करमें भी सजा सकते हैं उसे कोई फरक नहीं बरता है ठीक है लेकिन हम लोग बरते करमें सजाते हैं जो आसानी होता है बनाने में ठीक है यहाँ पर आप लोग का सकते हैं सबसे पहले आपका छूटा संग्या प्याए 5 है ति आपको जिगा 5 फिर आपको जिगा 7 उसके बाद आपको जिगा 8 8 कितना है टूटल कौन कर लिजे ति आपको जिगा 1,2,3 8 की संग्या 3 है ता आपको जिगा 8 तो ना आपको जगा it उसके बाद बात करते हैं 9 की 9 आपका total हो जगा 1 2, 3, 4 तो 9 आपका total 4 तो आपको जगा 1, 2, 3, 4 तो यह आपका total संख्या आ गया बढ़ते करम में ठीक है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 4 संख्या right हो गया तो बीच में आपका बचा इď तो आप लोग कर सकते हैं इस संख्या का जो मादिका हो गया वो आपको जगा इट अभ बात करते बहुलग की तो बहुलग क्या होता है जो संख्या सरवाधिक वार Repeat होता है मैंने आप लोग को पर्थम कलास में बताAY था जो संख्षा सबसे अधिक βाई repeat होता है वहीं आपको होता है बवलक तो यहाँपर आपलोग कह सकते है 9 के सबसे अधिक वाई repeat होाई मतल़ चार बाई repeat होाई यहाँपर आपका बवलक हो ज으니까 9 आपको माधिका भी आगया, बवलक भी आगया अब बात करते हैं माधगी तो माधगे लिए आप लोग जानते हैं कूल पदों का योग बटा रूपद तो यहां पर आपको चेंग बंचों कि 36 या आपको 38 चेंग रूपिस यापको такой बंच 12 तो टोटल का कितना होगा यहाँ पर दोस्ता आपका एंसर हो जगा आठ नो आठ ठीक है तो इसे दोस्ता आप ध्यान में रखेगा चली आगे बढ़ते हैं आपकी समने तीसरा कुष्चन है कुष्चन में आपको संक्या पता है ठीक है इसका निकलना है बहुला कोर माधिका तो सबसे पहले बात करते हैं माधिका की तो माधिका अकले आप लोग जानते हैं सभी संक्या को बढ़ते करमे लिखते हैं या घरते करमे लिखते हैं तो अक्सर दोस्तम लोग बढ़ते करमे संक्यां से आपको वर्थえ क्रm है 6 cioè श família कितना तीन है एक यहां पर एक यहां पर गेसे यहां पर यहां पर जो एक है यए यहां पर और यहां पर संख्या टोटल हो तो 1, 2, 3, 4 हर एक संक्या होकम लोगों ने बढ़ते करम में सजा लिए ठीक है अब बात करते हैं माधिका की यहाँ पर देखें चार संक्या राइट में चार संक्या लेप्ट में तो बीच में बच आपका 7 तो आप लोग कर सकते हैं 7 या आपका क्या होगा माधिका होगा अब बात करते हैं बहुलक की तो बहुलक के लिए लेते हैं जो संक्या सरवाधिक बार रिपीट होता है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 7 दो बार है 16 बार है और 8 आपका क्या 4 बार है तो आप लोग कर सकते बहुलक कितना होगा 8 होगा तो बहुलक आपका आगया 8 और माधिका आपको जगा 7 यानि 8 और 7 आपका अंसर होगा तो उप्सन वर यहाँ पर देखिए आपका C मेच कर रहा है 8 और 7 तो यसे भी दूस्त आप लोग समझेंगे चलिए आगये मरते हैं आपकी समने चुटा कुश्चन है कुश्டण में आपको संक्याज पता है ठीक है इसका आपको निकालना है range बहुलक माधिका ठीक है मतला 7 cum 1 minus 9 cum 1 तो यहांपर तिखे ya cum 2 cum 1 आपको पता है यहांपर देखलिजीए सबसे उच stuff 1 जो है वह आपका 21 तियांपर आपको 22 मैंने सोजगा सबसे चोटा तो सबसे चोटा यहांपर देखे आपको 22 तो 12,20,21 यहांने आपको जघा होगा 9 तो आप लोग का सकते इस question का जो range होगा यानि परिसर्ज होगा वो आपको ज़गा 9 ठीक है और 9 दोस्तों मातर आपका option नमर A में है तो आप लोग का सकते option नमर A ही क्या होगा आपका सही होगा मतला question का जो range है वो आपका 9 है और question का बोलक आप लोग कर सकते 13 होगा और question का जो मादी का है वो आप लोग कर सकते 14 होगा ठीक है चूंकि एक मादर option नमर A है जिसमें क्या है range 9 है तो आप लोग कर सकते और option नमर A ही आपका क्या होगा सही होगा तो इसे भी दोस्तों आप लोग समझे होंगे विच्णन गुनांग निकालने के लिए हम लोग दूसरे क्लास में शीखे थे यहां से आपको ओज़गा रहा है ढğı peng सिब भुझक निटीज तेज़गा आप लोग समझेंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं, आपकी समने छटा कुश्चन है, कुश्चन करें, 20 परेक्षन का अमाद 19 है, एक और परेक्षन सामिल किया जाता है, और नए अमाद 20 हो जाता है, तो 21 परेक्षन क्या है, यहाँ पर आपको पता है, 20 परेक्षन का जो आप लोग कर सकते हो जग 21, एक नया प्रेक्शन सामिल होने के करण यह हो जाता है 21, ठीक है, पहले से 20 था, एक नया आए गया तो हो जग 21, और इस नया प्रेक्शन के करण माद हो जाता है 20, ठीक है, ति यहाँ पर आपको लिखना है 20, ति आपको जग 22, 42 यहाँ पर आपको झालीस निए किसमा परीक्शन का जुमान है वह कितना 40 है बसनर यहां पर देखित का सीससे उजी का 40 यźems याण 19 मा परीक्शन का जुमान है वह आपको पता है कि 35 प्रिक्षन का जो उसत है वह रहतकी इतना 21 है इसका योग कर लिजिए तोल कितना आता है इसके लिए करते हैं मुल्टिपल तो यहां पर भी दुस्ता आप लोग को kool का योग निकालेना है ठीक है 17 परिम नामों का आपको उसत पता है 11 और आप लोग जानते है कool का योग क्या होता है मतल्या माद के लिल लोग जानते है कool का योग बताए kul pad तो कूल का योग निकलना है तो पद में आपको multiply कर देने हैं उसाथ से तो पद आपको पता है total 17 और उसाथ पता है 19 तियाँ पर 17 byt Joy कर देने है 19 तो जब दोस्तते से multiply किजिएगा तो आपका जिगा 37 ठीक है आप लोग कहा सकते हैं 17 परिनामों का जो खुली होगा वो आपको जगा 33 पुनो आगे कुश्चन करें अंतिम 17 का उसत कितना बैस है अंतिम 17 का उसत आपको पता है 22 ठीक है 17 को जब 22 से मल्टिप्लाइ कीजिएगा तो आपको जगा 34 ठीक है यहाँ पर आप लोग कहा सकते हैं अंतिम 17 का जो खुल योग होगा वो आपको जिगा 34 तो 17 पलस्तत्र आपको जिगा 34 ठीक है 34 परिणामों का खुल योग आप लोग निकाल सकते हैं यहाँ पर टोटल का योग कर लिजिए तोटल आपका अगया 34 इसका योग कर लिजे तो आपको जिए 4, 3, 7 यहां से आपको जिए 7, 2, 9 या आपको जिए 3, 3, 4 यानि 697 यानि 34 परिनामों का कुल योग आपको पता होगे 697 और यहां पर आपको पता है 35 का कितना है 735 है यहाँ पर जो आपको पता है 735 इसमें से मिनस कर देना 697 तब जो आपको डाटा प्राप्त होगा वह आपको अठारमा पर एक्षन का मान पता होगा ठीक है तो यहाँ पर अंतर कर लिजे तो यहाँ पर आपको जीगा 15 15 में से 7 जगा हो जगा 8 यहाँ पर हो जगा 13 एक पेचा दीजेगा तो बचेगा 12 12 में से 9 जगा 9 3 12 ने 3 और यहाँ पर बचा आपका 6 6 में से 6 जगा कैंसिल यहाँ आप लोग का सकते 18 मापरी नाम का जो मान है वह कितना 30 है तो अप्सन नमर यहाँ पर देखिए आपका C मेच कर रहा है 30 ठीक है तो इ एका दना 8 मेलाओं की कुल लमबाई का याँ पर आप लोग्अ से 9 मेलाओं की कुल लंबाई का योग आठ मेलाओं की उचाही का जो आपको माद बता है वह आपको पता garant तो यहाँ पर कुल योग, निकाल लीजे कितना बता है ठीक है 8 का दोस्तो iisat 64 मिटर तो कुल का आप लोग कर सकते हैं आठ मेलाओं की जो लंबाई है इसका जो कुली होगा वह आपको जिगा 12.80 मीटर ठीक है तो अप्सन वर यहां पर देखिए आपका बीमेच कर रहा है 12.80 जिगा 12.80 में जब भी आपको परसरन या बीचरन या परसा ठीक है इस तीनों में से अगर कोई भी पद आपको कुष्चन में द्यार है तीनों को मतलब एक ही होता है ठीक है आपको करना है मानाख विचलन का स्कुएर तो यहां पर आपको मानाख विचलन का मन पता है अगारा का कर देना इसको है तो अपको जब बात करते हैं आखरी क्यूष्चन की जो कुषचन मरदस है आपके समने आखरी क्यूष्चन है 6 चरो की लंबाई का मद 44.2 SMii उनमेंसे 5 चरो की लंबाई का मद चालिस SMii तो 6 चर की लंबाई क्या है देखिए Q cabin में आपको पता है 6 चरो की लंबाई का मद बहां कितना 44.2 SMii है हासीस काप्ल योग निकाल लीज़े आप लोग कर सकते चोचरो की लंबाई का जो कुलियों गया वो आपको पता हो गया 25.2 मीटर ठीक है अब बात करते 5 चरो की तो 5 चरो का मदमान आपको पता है 40 cm तो यहां से इसका कुलियों कर लिजे यह आपको जो 35 यानि 3 पुना हो जो 24, 23, 23 यानि 23 तो आप लोग कर सकते हैं 5 चरो का जो लंबाई है वो आपको पता होगे 230 cm ठीक है चोचरो का भी लंबाई पता है और 5 चरो का भी लंबाई पता है तो आप लोग निकाल सकते हैं 6 चरो का लंबाई कितना होगा ठीक है चो चर में से पांच चरका मिनस करेंगे तो बचे का एक चरका और वहाद क्या हुआ छठा चरका होगा तो यहां पर उस्तो अंतर कर लिजे यह आपका है दोसर 65.2 मीटर और यह आपका है दोसर 30 तो 30, 30, 65, 65 यानि 35.2 मीटर आप लोग कर सकते हैं छठा चरकी लंबाई होगा ठीक है तो उप्सन बर आपका देखे वी मेच कर रहा है 35.2 cm ठीक है जो छठा चरकी लंबाई होगा तो यहां दोस्तो आखरी question था जिससे आप लोग समझे ठीक और हम लोगों ने संख्यांकी से 3 class किये जो की कापी important है तो यहां पर दोस्तो आप लोग इसे practice की जगा आपका दोस्तों एक भी टैप का question नहीं भी सोगा संख्यांकी से ठीक है तो इसे दोस्तों आप लोग ध्यान में रखेगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगर दोस्तों आप लोग इस class को समझे हैं और आपको लगता है कि हम लोग इस चैनल के माध्य हम से सीख सकते हैं तब दोस्तों आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटी का अकून को दबाएए इससे दोस्तों आपको लेक लास का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा एक भी कलास में से नहीं होगा तो मिलते हैं अगले कलास में तब तक के लिए जाहिंट जा भारत